ऐसे फ्रहाइब करते हैं नहोद 20 अद्ब करके दो कि इसे man kini करके दो कि भाई हलकाई हो जाए बर जे जो अंदर कचला भरा हुआ होक्वा है युदORE-टो-दूसरों इस तो बताए नहीं सकती है तो बाबा को बताएंगे, तो तो हलके हो जाएंगे। पर इतने जनमें जो पाप किया है वो कैसे लिखेंगे। राम रावन के राज से लेकरके ही ये पांच विकारों के पाप शुरू होते हैं। अब बोतो याद नहीं पड़ते हैं। तो कैसे बताएंगे जो हलके हो गए। तो इस आफिरी जनम में तुमको पता पड़ सकता है। क्या। कि हमारी बुद्धी और अमोरों की तरफ तो नहीं जाती है। अगर जाती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि पूरुव जनम में। उने के साथ कोई संबंद, संपर्ग, संसर्ग, जोड़ा है तो उने की तरफ हमारी बुद्धी जादा जा रही। तो बाबा ने बताया तरीका कि वो पिछले जनम की बात हमों कैसे बता रहे। ऐसे बताओ मनन चिंतन मंधन करके बाबा ने जो ग्यान दिया है उसे ग्यान से टेंडी करके बताओ। जादे बताओ।